मेरे पास काफी सरा कॉमेंट आया हुआ है और उसमें पूछा जा रहा है कि सर विंडो टेन इंस्टॉल करने के लिए बूटेवल पेंड्राइब कैसे बना याता है इसका एक आप कॉंप्लीट प्रसेस बनाके दखाईए तो आज मैं इंजिनियर राजा और मैं आपसे सेज़स करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरीका का नया नया वीडियो पाईए आप पर जाना तो मैं आज आपको इस वीडियो में स्टेप बाई स्टेप और डिटे कि अज़िए आपको इस पेस प्याना पड़ेगा इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा यह माइक्रो सॉप्ट की अपिसलेवर साइट है स्कॉल डौन करकी नीची आए रहा नीची आने के बाद यहां आपको एक आप्शन मिल जाता है डाउनलोड टूल ना आप इस पे किलिक करके इसको डाउनलोड कर लेंगे यह 18.6 MB के आसपास में यह सब आपके नेट करता है कितना फास्ट आपका नेट चलता है चलिए हम इसको कर लेते हैं और के करके बाद इसको मैं बताता हूं किस तर आपको दो आपको दो अप्सेंन मिल जाता है नो हो आप सह को चूच कर लेंगे एसके बाद यहां कर देना है यहां करेंगे यहां पर सिकति आपके कंपुटर के BIT चूझ कर लेंगे आपका कंपुटर 32Bit है या 64Bit है जैसे कि मेरा कंपूटर 64Bit है तो हमें 64Bit बनानी है तो हम यहां पे यह चूझ कर लेंगे अगर आप चाहते हैं कि हम 64Bit और 32Bit दोनों बनाए तो इसा लगको बनाना है 64Bit तो हम कर लेंगे इसके बाद यहां से आपको कर देना है नेक्स यहां पर आपको दो अप्शन मिल जाता है यहां आपको कर देना है नेक्स करने के बाद यहां पर आपको लोकेशन पूछ रहा है कि आप अपना लोकेशन कहां पर डालना चाहते हैं यह वह लोकेशन पूछ रहा है ज जयसेंट करता हैरा सब्सक्ट करता है कि आपका सब्सक्राइब यह हिए यह क्जिव होना सब्सक्राइब तो सकते हो जा अब क्यों सब्सक्राइब पर चूछ किया था अब मेडिया क्रेशन टूल का काम हुआ खातम यहां से इसको हम फिनिश करते हैं इसके बाद आपको एक सब्सक्राइब और डाउनलोड करना होगा जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इससे हम पेंड्राप को बूटेबल पेंड्राप बनाएंगे तो यहां आप इस पेच पे आएंगे आने के बद यहां पे आप होना स्टार्ट हो जागा यहां देख रहे हैं कि 1.129 KB का बहुत ही छोटा फाल है इसको आप डाउनलोड कर लेंगे 1.1 MB का है जस्ट इसको आपको डाउनलोड करकी इंस्टॉल कर लेना है चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूं सब्ट के डाउनलोड हो गया है अब आपको ज़रूत पड़ीगी एक पैंडाब की जिसका साज कम से कम 8GB का होना चाहिए तो वह आप अपने लेप्टॉप या आप अपने कम्पीटर से एटेच करेंगे लगाएंगे उसी को हम बूटेवल पैंडाब बनाएंगे लगाने के बाद पैंडाब यहां देखिए आपका ज सकते हैं इसके बाद आपको यहां पर बूटी चूज करना होगा हम किलेके सेलड़ करेंगे बूटेश करेंगे डिसक और इसके हम किलेक कर देंगे इसके बाद हम को यह Patriots इंस प्रक करने यहां से इसका सारेविсем करने आप देख सकते Donc करते हैं जहां आपको उसमें स्वाइब करलें इसके बाद यहां पर इमेज ऑफ्शन में यहां यहां पर इसके बाद यहां पर इंशलेशन का अप्चन है और इसके बाद यहां पर विंडू जाता है अगर आप यह जो एस्टेंडर वाला स्लेक्ट करते हैं तो आप जो अपने पेंड़ाब को बुटेबल पेंड़ाब बनाएंगे उससे आप किसी भी लेपकोप में या कम्पूटर में आप विंडो इंस्टाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप विंडोज िू औस चूछ करते हैं आप यह जो यूच Church करते हे तो आको फैंड़ाबी विंडो बन जाईगी और विंडोज बने के वादר या अपने Laptop में इसको कर सकते हैं तो आप अपने laptop या computer से direct up windows यूज कर सकते हैं चलिए हम उपर बला option को choose कर लेते हैं तो हम यही बला option choose कर लेते हैं standard windows installation इसको choose करने के बाद यहाँ start पर click करेंगे यहाँ पर ok करेंगे तो यहाँ पर आपका processing start यहाँ पर हो गया है और आपका bootable pen dab बना start हो गया है और जिसका process आप यहाँ पर देख सकते हैं सो गज इसी तरीके से आप अपने pen dab को bootable pen dab बना सकते हैं वो भी बहुत ही आसानी से एंड फाइनली windows 10 bootable pen dab ready हो चुकी है जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको बड़ यहाँ से हम colorage करेंगे इसकी आप कोई जरूरत नहीं है चाहे तो इसको आप delete करके हटा सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह pen dab है और यह bootable pen dab बन चुकी है इसको आप open करके देख सकते हैं यह bootable pen dab बन चुकी है इससे आप computer या laptop में windows 10 इंस्टॉल कर सकते हैं आपने जाना कि किस तरीका से windows 10 इंस्टॉल करने के लिए वो table pen dab बना जाता है यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आ है तो वीडियो को like कर दिजिए अपने fan के साथ share कीजिए अगर आपके दिल में कोई question हो तो नीचे comment box में जाके comment करके सकते हैं